दोस्तों, दुनिया में कई जहरीले जीव होते हैं। इन में सबसे ज्यादा इंसानों और अन्य जीवों को नुकसान पहुँचाते हैं साप। विश्व स्वास्थे संगठन के मुताबिक हर साल दुनिया में साप 54 लाख लोगों को काटते हैं। जिन में से 81,000 से लेकर 1.38 लाख लोग मारे जाते हैं। क्योंकि इनके पास इतना समय भी नहीं होता कि वो पानी तो क्या हवा भी मांग सके। दर्द, जलन, भरम और जहर के असर से तड़प तड़प कर मर जाता है। इनलेंड तैपान दुनिया के सबसे जहरीले सापों में से एक है। यह आमतोर पर आधा ही डंसता है। यह आमतोर पर आस्ट्रेलिया में पाया जाता है। यह जल्दी इंसानों के संपर्क में नहीं आता। इसकी वज़े से कई जंगली जीव मारे जाते हैं। यह हमला करने से पहले अपने शरीर को तेजी से सिकोड लेता है। उसके बाद अचानक तीर की तरह आगे बढ़कर दंसता है। इसका जहर हेलियूरॉनिडेस एंजाइम होता है। इससे शरीर की जहर खीचने की ताकत ब कर अपने शिकार पर पूरी सटीकता के साथ दंसता है। इसका जहर हमेशा लोगों को नहीं मारता। लेकिन मात्रा ज्यादा हो और इलाज न मिले तो इनसान मर सकता है। यह नमी वाले स्थानों पर ज्यादा रहता है। जंगल जैसी जगहों पर। नमबर 8. किंग कोब्रा किंग कोब्रा दुनिया का सबसे लंबा जहरीला साब होता है। इसकी लंबाई 18 फीट तक हो सकती है। यह किसी भी इनसान को 300 फीट दूर से देख लेता है। अगर खत्रा महसूस हुआ तो यह अपने ताकतवर मांसपेशियों गर्दन के आसपास एक होड यानी फन फैला लेता है। यह अपने शरीर का करीब एक तिहाई हिस्सा जमीन से उपर उठा सकता है। इसका वैग्यानिक नाम ओफियो फैगस हाना होता है। इसके काटने पर 7 मिलिलीटर जहर शरीर में जाता है। अगर इसने तीन या चार बार डंज लिया तो बचने की कोई संभावना ही। एक ही बार काटने पर यह 15 मिनिट में एक बड़े वयस्क हाथी को मार सकता है। इंसान तो एक दो मिनिट भी जिंदा नहीं रहता। नमबर 7 बैंडेड करेट बैंडेड करेट यानी बंगेरस फैसियेटिस एक धीमी रफ्तार में चलने वाला साप है। यह आमतोर पर अंधेरे में काटता है। इसके काटने से मासपेशिया लकवागरस्थ हो जाती है। शरीर का डाइफ्राम काम करना बंद कर देता है। इस सापों में यह आकार में सबसे छोटा होता है। लेकिन यह रसेल वाइपर, करेट और कोब्रा को टकर देता है। यह साप अपने मूँ से हिस की आवाज नहीं निकालते। बलकि अपनी त्वचा पर बने स्कैल्स को इतनी जोर से हिलाते हैं कि उससे घिर-घिर की आवाज आ होता है। इसके जहर को काटने के लिए नौ तरह के एंटी वैनम भारत में मौजूद है। नमबर फाइव रसेल वाइपर भारत में इस साप की वजह से हर साल करीब 58,000 लोगों की मौत होती है। रसेल वाइपर का वग्यानिक नाम डाबोया रसली है। यह ट्रू वाइपर सापों की सबसे खतरनाक प्रजाती है। श्रीलंका में यह चावल के खेतों में अकसर किसानों को काट लेता है। इसके काटने से किड्नी फेल हो जाती है। भयानक स्तर की ब्लीडिंग होती है। एक साथ कई अंग काम करना बंद कर देते हैं। यानि इसके काटने से बचने इसके मैडानों में पाया जाता है। इसका वैग्यानिक नाम नोटिचिस स्कूटैक्स है। पिछले साल आस्ट्रेलिया में इसने एक इनसान को काटा था। हर साल इसकी वज़ह से कम से कम एक इनसान तो मारा ही जाता है। इस साप को South African Green Tree Snack भी कहते हैं. इसका वैग्यानिक नाम Dispolis Types है. इसका बच्चा भी अगर काट ले तो अगले 24 घंटे में एक वयसक इंसान के आख, फेफ़रों, किड्नी, दिल और ब्रेन से ब्लीडिंग होने लगती है. इस साप अफरीका के स्वाजी लेंड, बोट्सवाना, नामीबिया, मोजाबीक और जिमबौवे में मिलते हैं. इनके सरपदंश यानी जहरीले दात अन्य सापों के बजाए पीछे की ओर होते हैं. इनका जहर हेमो टॉक्सिक होता है. जहर से शरीर के अंदर और बाहर ब्लीड ही शरीर को काला करना शुरू कर देता है. ये आमतोर पर पिट वाइपर होते हैं. मध्य और दक्षिन अमेरिका में बहुतायत में पाय जाते हैं. इनकी लंबाई 3.9 से 8.2 फीट तक हो सकती है. वज़य अधिक तम 6 किलोग्राम. मध्य अमेरिका में सापों के काटने के आध वे खतरनाक सापों को पैदा करने में सक्षम होती है. अफ्रीका का सबसे जानलेवा साप है ब्लैक मामबा. वग्यानिक भाशा में इसे डेंडरो अपसिस पॉलिलेपसिस कहते हैं. इसके दो बून जहर से इंसान की मौत तैह है. अगर सही समय पर इलाज न मिले तो इसका ज जहर शरीर में जाते ही नर्वस सिस्टम और मासन पेशियों के जोड को निश्क्रिये कर देता है. जिससे इंसान लकवाग्रस्त हो जाता है. इसका जहर काडियो टॉक्सिक होता है. इससे दिल का दौरा पढ़ता है. हालाकि 20 मिनिट के अंदर इलाज मिल जाए. तो भी इसक आप 8 फीट लंबा होता है. इसके मूँ के अंदर का रंग स्याही जैसा होता है. यह 19 किलोमीटर प्रतिघंटा की रफ्तार से भाग सकता है.